कि आपके सामने लेकर आया हूं काफी लोगों के सवाल और उनके जबाब कि सब लोग जमा हो रहे हैं तो थोड़ा सा रुख्य में बात करूंगा तब तक इतने बोलूँगा कि हमारा चैनल जो है कि वह काफी लोग पसंद करते वीडियो देखते रहते हैं लोग चाहते थे कि मुनें दुसरा अचैनल करना चाहिए इसलिए दुसरा एक चैनल है लाइफ कोच करके तो वह भी आप जाइन कर सकते हैं और उसके ओपर भी आप जाइन करके जो भी मोटिवेशनल वीडियो आते जल्दी निकल जाना इसके बारे में लोगों के जवाब क्या है उसके बारे में ढोरा ज़लदी निकल जाना या जल्डी मोल होना यह बहुत ही नॉर्मल प्रॉब्लम है ऐसा देखा जाया को एक सड़ी के अनुसारा एक रिसर्च किया गया पांसो कपल का 500 कपल और 30 से 40 प्रतिशत मतलब 30 परसेंट से लेके 40 परसेंट इतने लोगों को यह इतने लोगों नहीं बताया है कि हमको जल्दी निकल जाता है यह आदमी का प्रॉब्लम है और हमारे पास में जो लोग आते हैं इसके लिए क्या हम सवाल जवाब कर सकते हैं जो काफी सवाल पुछते हैं तो ताकि आप लोगों को सी जानकरे होगे और आप उसमें पहला सवाल जो है वो यह है के लोग पूछ ँचए कि क्या यह नॉर्मल जी। लेख जानी है तो इसका जवाब यह है यह याजिदी निकल जाना यह नॉर्मल है। उसमें कोई वह ईसा प्राब्लम नहीं है.. यदि वह दुनों के लिए प्राब्लम है मतलब ऐसा कि दोनों खुश है तो प्राब्लम ही नहीं है दोनों खुश है मगर एक वेक्ति भी उसमें नाखुश है सेक्स में तो वो प्राब्लम है आपको समझ रहे हैं कि एक वेक्ति नाखुश है तो जल्दी निकल जाना प्राब्लम ही नहीं है तो फिर वो जल्दी निकल सवाल यह कि क्या फोर्पले करते करती जल्दी निकल जाता है और फिर उनको गिंठ लगता है प्रविश होते ही लोगों का निकल जाता है और बात को प्हुच्क करने समय निकल जाता यह एस कुछ लोगों का वोर्पले में निकलता करव में अगला स्वाल है कि ये कि कितने percentage लोगों का जल्दी निगल जाता है आम पॉपिलेशन तो आइं पॉपिलिक में 30 से 40% मतलब सव में 30 से 40% का जल्दी निगल जाता है में सवाल यह लोगों का निकल जाता है कित्ने जल्दी तो देखिए यदि एक मिनिट से जल्दी निकल जाता होंगा एक मिनिट से जल्दी निकल जाता है तो वह प्रॉब्लम है मतलब लिंग का यूनी में प्रवेश होने के एक मिनिट के अंदर ही निकल जाता है तो वह प्रॉब्लम है यूजरी लोगों का 3 मिनिट से लेके 33 मिनिट तक इतना रिंच पाया गया एक स्टेडी में तीन से तेटीस मिनिट आम तोब्वे कि इतनी में स्टेडी हुई है उसमें यह पाएगा है कि पांच मिनिट और hij चालीश सेकंड का मारमल मालें चालीस सेकंड मतलब पांच मीनिट चालीश सेकंड तक लो из-स तेम कर पाते हैं तो पांच भूस्टन चालीश सेकंड आपका तो टो यह कंदे तो जनों नाखुछ है जल्दे निकल गया एक मिनिट से तीन मिनिट है तो मेडियम पराब्लम में और पांच मिनिट से ज्यादा निपलन है एक मिनिट से जल्दी निकल जाना यह ज़ा है यह मैंने इसका जवाब दिया हुआ है की एक मिनिट से ज़ल दी निकल जाना ये प्रॉब्लिम है और ये सिवैर प्राफुल में सवाल है कि क्या आधमी एक दिन में 30 बार एकुलेट कर दो आधमी एक दिन में 30 बार कि जाकुलेट करना पॉसिबल थे रिटिक बन से नहीं। क्यों कि 30 बार इर्च्षन लाना तो फिर बाद में दूसरी बार कट्रोटा आना टाइम लगता है पिर कट्रोटा आएंगी फिर करेंगा तो दिन में तीस बार आना संभव है ठेटिकली यह लगताने की पॉसिबल है यूजरी लोग शादी के बाद में जब पहला महना रहता है तो चार से छे बार का दिन बर में शंभु करते कोई लोग छे से आठ बार करते हैं यह नार्मल है कि नेक्स सवाल है कि अधिस सेकन में बार जाता है तो क्या यह नार्मल नहीं है तो यह सवाल मेरे पास मैं आ हूआ है जल्दी समय समय मतलब कितने समय में जल्दी निकल जाता धाथ इस इकनस जल्दी तो निकल जाता है उसक इसे कर नहीं पाथ पहले हाथ से निकाला है तो पहले सकता है पहले से कर लिया है तो 45 तक चल सकता है कि बहुत सारी स्वाइब में तेरा से पंदरा मिनिट टाइम पाया गया और वो नॉर्मल है कि नेक्स सवाल है जल्दी निकल जाता है उसको बंद में कैसे कर सकता हूं ऐसा सवाल है क्विक रिलीज यदि बंद करना है तो आपको क्रीम लगा सकते मरम है स्प्रेश है वह दिश्प्रेश मारते हैं तो स्क्रीज टेक्निक है स्टॉप एंड स्टाट टेक्निक है ठिक कंडों से एस्टेटाइस कंडों से और दवाईया है उससे भी जादा है यदि हाथ से निकाल देते आप पहले तो भी फायदा हो सकता है नेक्स सवाल है कि why can't guys go two rounds मतलब दो रांड क्यों नहीं कर पाते लोग दो लग दो रांड एक के बीचे नहीं कर पाते क्योंकि एक रांड के बाद में आता है और जब रिफ्रेक्टरी पिरेड आता है इसका मतलब उस समय एक्षण आएंगा नहीं और जो इरेक्षण नहीं आएंगा तो सवाल नहीं आता सेक्स करने का तो कुछ समय देना पड़ता है एक बार रिजाग लड़ने के बाद में आप जितने यहां गया उतना समय कम है यदि इसे पच्छा साल में हो सकता है कि आपको एक दिन लग जाएंगा फिर से इरेक्षण आने के लिए तो ऐसे यह टाइम होता है उसको बोलते है रिफ्रेक्टरी पिरिएड नेक्स आवाले वाट इसमें कॉस और प्रीमेचर एक्लेशन जल्दी निकल जाने का मुख्य कारण क सकता है एंजाइटी डिप्रेशन कोई इमोशनल इस्यूज है तो उससे जल्दी निकल जाता है कि दोनों में पट्टी नहीं है बहुत समय की गैप हो चुकी है नया पाइटनर है उसके साथ में कर रहे हैं तो ऐसे यह कॉसे हो सकते हैं तो यह प्रीमेचर एक्लेशन के नहीं है आपको स्टॉप इंस्टाइट टेक्निका इस्तिमाल करना है, अश्चिए नचार्टर से सकते है शुको करते हैं चकनबशन कर सकते हैं संटाइब मिलते हैं और, पिर नहीं तो अनिस्टेलाइस कंडॉम्स स्प्रेज इसका इस्सेमाल आप कर सकते हैं बहुत ही जादा हो गया प्रॉबलेम कि वह इजर्थ का प्रॉब्लम है आज नहीं हो गया तो बहुत दिन के बाद में मिल रहेए जल्दी निकल नहीं जाना है तो मैं बोलता हूं कि ठीक नहीं जलदी गिर ज़ाना यह बहुत आम बात है और इस बहुत सारे तांतनाव आते रहते हैं ऐसी निकल जाता है जल्दी निकल घ्याए यह लुक्त करूंकर प्रॉफेशनल धुए और आपका जीवन और आपका जीवन आप बहुत खुशी का आनन्द में कर सकते हैं आप आप का ख्याल को यह वीडियो लोगूं को शेयर करो आप अपका ख्याल को अपने परिवार का रहो क्योंकि आप बहुत बहुन मुल्य हो so thank you very much चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेर करो